नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर थ्री रिजल्ट की सीरीज चल रही है, उसके अंदर JP power JP power venture limited का क्वार्टर थ्री रिजल्ट आज ही आया है। क्योंकि इस इस कंपनी के लिए काफ़ी लोग पेनी PennyShare के साथ साथ काफ़ी लोग बहुत वेटिंग में रहे हैं कि इसका रिजल्ट कैसे आएगा। रिजल्ट तो बहुत अल्टीमेट आने वाला है। यहाँ से जो टारगेट देने वाला हूँ ना, आपने सोचा भी नहीं होगा। और एक भी शेयर मत बेचना, क्यों? अभी थोड़ी देर में आपको सब चीज़ एक्सप्लेन होगी। jp power को लेके तो हर कोई, यानी कि एक रिटेल इन्वेस्टर के अकाउंट में तो डेफिनेटली देखने को मिलेगा। नब्बे परसेंट लोगों के अकाउंट में तो आपको jp power देखने को मिला है। तो jp power में तो बहुत लोग उम्मीद लगा रहे थे, उम्मीद के भाई रिजल्ट अच्छा है, रिजल्ट अच्छा है, तो रिजल्ट अच्छा आया है, वो भी थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन करूँगा। मगर उससे पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो, तो jp power के बारे में आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं। jp power किस सेगमेंट के अंदर, पावर सेगमेंट के अंदर है और क्या करती है कंपनी के अंदर, कैसे क्या करती है, तो ज़्यादा एक्सप्लेन करूँ। किसमें जब भी जब भी मैंने कॉल दिया तो दस रुपये का टारगेट दिया था हाल ही फिलहाल बीच में, जब भी अपने दस रुपये के टारगेट हिट हुए थे। तो अब जो टारगेट देने वाला हूँ तो अब वो टारगेट भी डेफिनेटली हिट होंगे। हिट होने की वजह रहेगी हमारे क्वार्टर थ्री का रिजल्ट। तो देखिए ज़्यादा समय ख़राब नहीं करता आपका, तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो बात करते हैं इसका क्वार्टर थ्री रिजल्ट के लिए। तो देखिए इसका क्वार्टर थ्री रिजल्ट आज ही आया ग्यारह फरवरी को। काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे इसका रिजल्ट कैसे आएगा, क्योंकि ये बहुत उम्मीद है काफ़ी लोगों की शेयर के अंदर, तो ये काफ़ी MultibaggarShare बना। देखिए इन्होंने ना इनके कुछ शेयर अलॉटमेंट पर गए हुए थे, वो अलॉटमेंट उन्होंने परचेस करे वापस से शेयरों को, क्योंकि गिरवी रखे हुए थे, शेयर कंपनी ने वापस खरीदे और वोटिंग के जरिए शेयरों को पूरा कमेंट करा। तो देखिए इसका आउटकम निकल के आया सात बज के चालीस मिनट पर, बाकी इसका पूरा रिजल्ट आठ बजे के आसपास हमारे को मिला है। अब रिजल्ट कैसा है उसके बारे में बात करते हैं। तो jp power का जो रिजल्ट आया इस क्वार्टर का वो समझते हैं। तो देखिए इनकी सबसे पहले अर्निंग्स आई है, वो आई है लैक्स के अंदर, ठीक है, ये लैक्स के अंदर इनकी अर्निंग्स आई है इस क्वार्टर की। तो अब इस क्वार्टर में इनकी अर्निंग्स हुई है एक लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ अठहत्तर लाख के। कितने की सेल हुई है इस क्वार्टर में? एक लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ अठहत्तर लाख। और लास्ट क्वार्टर में सेल थी चौरानवे हज़ार आठ सौ पैंतालीस की, और लास्ट ईयर सेल थी पचानवे हज़ार छः सौ सत्ताईस। तो आप देखेंगे ईयर वाइज कंपेरिजन करेंगे तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज कंपेरिजन करेंगे तो भी बहुत अल्टीमेट सेल है। आप देख सकते हैं चौरानवे हज़ार पचानवे हज़ार से सीधा बढ़ के डेढ़ लाख हुई है सेल। तो बहुत बड़ा डिफरेंशियल देखने को मिला। मैं सेल के अंदर मोटा मोटा आप देख सकते हैं लास्ट ईयर पचानवे हज़ार थी, वो बढ़ के हुई है एक लाख पैंतालीस हज़ार, और लास्ट क्वार्टर चौरानवे हज़ार थी, वो बढ़ के हुई है एक लाख पैंतालीस हज़ार। तो मोटा मोटा डिफरेंशियल देखो आपको सेल के अंदर देखने को मिल रहा है। अब इनके एक्सपेंस की बात करेंगे तो इस क्वार्टर का एक्सपेंस हुआ है एक लाख उनतीस हज़ार चार सौ चौंतीस और last year last quarter expense था चौरानवे हज़ार दो सौ उनतालीस का था और लास्ट ईयर था बानवे हज़ार सात सौ साठ। तो आप देखेंगे बानवे हज़ार एक्सपेंस तो बड़ा देखने को मिलेगा, कंपनी रेवेन्यू जनरेट करे तो एक्सपेंस भी बढ़ेगा, ये तो लाजमी होता है। ये तो किसी भी सेक्टर में चले जाइए आपको जहाँ पे कंपनी की सेल बढ़ेगी तो उसका operation profit cost of material बढ़ती है, तो उसके लिए पैसा लगता ही लगता है। अब इसके ऑपरेशन प्रॉफिट की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में इनका ऑपरेशन प्रॉफिट आया पंद्रह हज़ार आठ सौ चौवालीस। तो देखिए हंड्रेड एंड नब्बे नौ सौ टाइम्स ग्रोथ देखने को मिली है ऑपरेशन प्रॉफिट या सेल के अंदर, तो आपको हंड्रेड एंड टाइम्स ग्रोथ देखने को मिली है सेल के अंदर। तो आप देखेंगे पंद्रह हज़ार आठ सौ चौवालीस इस क्वार्टर में इनका ऑपरेशन प्रॉफिट आया और लास्ट क्वार्टर में तो छः सौ छः था ऑपरेशन प्रॉफिट और लास्ट ईयर ऑपरेशन प्रॉफिट था दो हज़ार आठ सौ सतहत्तर छियासठ सड़सठ, दो हज़ार आठ सौ सड़सठ था, वो बढ़ के हुआ पंद्रह हज़ार आठ सौ चौवालीस और लास्ट क्वार्टर था छः छः सौ छः था, वो बढ़ के हुआ पंद्रह हज़ार आठ सौ चौवालीस। तो ऑपरेशन प्रॉफिट था तो बहुत बड़ी डिफरेंशियल ग्रोथ देखने को मिल रही है हमारे को, चाहे ईयर ईयर वाइज कंपेरिजन करें चाहे क्वार्टर क्वार्टर वाइज कंपेरिजन करें, ये तो थाउजेंड टाइम्स ऑफ ग्रोथ देखने को मिल रही है हमारे को। अब हम नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में नेट प्रॉफिट है दस हज़ार छः सौ निन्यानवे, मोटा मोटा दस हज़ार सात सौ मान लेते हैं हम। और लास्ट क्वार्टर में था माइनस में पैंसठ लाख और लास्ट ईयर था माइनस में दो हज़ार दो सौ उनतीस। तो सबसे पहली बात है कि पहले तो नेट प्रॉफिट घाटे में गया था कंपनी, माइनस में तो वो गया पॉजिटिव में, पॉजिटिव भी ऐसा कि अल्टीमेट पॉजिटिव, सीधा दस हज़ार सात सौ आया और लास्ट क्वार्टर में था पैंसठ हज़ार माइनस में था, लास्ट ईयर था माइनस में दो हज़ार दो सौ उनतीस। तो बहुत बड़ा इंडिकेशन देखने को समझ आ रहा है आपको, यही समझ जाना चाहिए शेयर का मूवमेंट कैसा रहने वाला है। अब हम अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में अर्निंग पर शेयर हुआ zero point one, zero point hundred हुआ है, तो लास्ट क्वार्टर में था जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन, वो भी माइनस में, और लास्ट ईयर था माइनस में जीरो पॉइंट जीरो जीरो टू, क्योंकि बहुत टाइम से कंपनी घाटे में चल रही थी, बहुत टाइम बाद कंपनी मुनाफे में आई है, मुनाफे में भी बहुत, बहुत अल्टीमेट मुनाफा कंपनी ने इस क्वार्टर में दिखाया है। तो देखिए आप जीरो पॉइंट हंड्रेड टाइम्स हुआ है और लास्ट क्वार्टर में था माइनस में जीरो पॉइंट जीरो वन और लास्ट ईयर था माइनस में जीरो पॉइंट जीरो ट्वेंटी टू। तो आप देखेंगे कितना बड़ा डिफरेंशियल देखने वाला है हमारे ईपीएस के अंदर भी। और देखिए रिजल्ट तो बहुत अल्टीमेट है, बहुत अल्टीमेट है, किसी तरह की कोई डिविडेंड डील नहीं है। स्टैंडर्ड देख लीजिए और स्टैंडर्ड देख लीजिए तो, तो रिजल्ट तो काफ़ी अल्टीमेट देखने को मिल रहा है हमारे को, रिजल्ट का अल्टीमेट है। काफ़ी टाइम से हम आकलन लगा रहे थे कि ये jp power हमें एक MultibaggarShare बनेगा, तो अब हम प्रूवली कह सकते हैं MultibaggarShare है आज की डेट से। कल के दिन जब मंडे मार्केट ओपन होगा तो सर्किट पे सर्किट लगना स्टार्ट होंगे। अगर आपके पास शेयर है तो एक भी शेयर बिल्कुल नहीं बेचना आपको और पेशेंस साथ बने रहना है। जैसे ट्राइडेंट का हाल हुआ था ना, अब सेम jp power का हाल होने वाला है। इतना बड़ा प्रॉफिट, इतनी बड़ी सेल मायने रखता है, बहुत बड़ा सेल के साथ बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट करा है और कंपनी का प्रॉफिट जो अर्न हुआ है क्वार्टर क्वार्टर वाइज ईयर है बहुत अल्टीमेट आया। तो आप समझिए आज की डेट में इसका ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा वो समझते हैं। देखिए आज भी ढाई परसेंट गिरावट के साथ ये बंद हुआ। ओपन होता है ये आठ रुपये पचपन पैसे पे हाई मारा है, आठ रुपये पचहत्तर पैसे का लो मारा, आठ रुपये पैंतालीस पैसे का। फिफ्टी टू हाई है इसका ग्यारह रुपये पंद्रह पैसे का, फिफ्टी टू दो रुपये चालीस पैसे का। पाँच दिन के अंदर इसने अभी तक छः परसेंट रिटर्न दिया माइनस में, वन मंथ के अंदर सत्रह परसेंट रिटर्न दिया माइनस में, सिक्स मंथ के अंदर इसने चौरासी परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर इसने अभी सत्रह परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। देखिए सबसे पहली बात आपको कहना चाहता हूँ कि आपके पास शेयर है jp power का, तो एक भी शेयर आज से मत बेचेगा। अब ये जब तक तीस रुपये का लेवल नहीं दिखाता जब तक इसमें आपको प्रॉफिट बुकिंग नहीं करनी है। अब कल मंडे से इसमें अपर सर्किट लगेगा, डेफिनेटली अपर सर्किट लगेगा, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम वेट कर रहे थे जिस चीज़ का, वो वेट पूरा हुआ और हम सोच रहे थे ये MultibaggarShare बने, डेफिनेटली आप प्रूवली कह सकता हूँ MultibaggarShare आज की डेट से ये, ठीक है। जिस तरह से रिजल्ट घोषित करें अगले क्वार्टर तक तो इसमें तेज़ी अब दमखम देखने को मिलेगा। काफ़ी टाइम काफ़ी लोगों का पेशेंस था, वो पेशेंस आज पूरा हुआ, तो आज रिजल्ट ने उस पेशेंस को पूरा खराब उतरी कंपनी। और जब कंपनी को सपोर्ट मिला पीएलआई स्कीम का, तो उसमें इसने इतना अपने अच्छे रिटर्न, इसने अपने रिजल्ट भी अच्छे जनरेट करे। और जिस तरह से गवर्नमेंट रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर काम कर रही है उसमें इन्होंने अपने दमखम दिखाया, अपनी तेज़ी भी दिखाई इन लोगों ने। तो बहुत अच्छा इंडिकेशन है, बहुत अच्छा रिजल्ट है, रिजल्ट का आउटकम आपको देखने को मिलेगा। अब तो इसमें देखिए ये तो अपना फिफ्टी टू हाई तोड़ेगा तोड़ेगा, बीस रुपये से पहले इसमें करेक्शन देखने को नहीं मिलेगी। चलिए चलते हैं हम इसके वीकली नहीं सीधा मंथली चार्ट पे चलते हैं। जब ये किसी लेवल पे ट्रेड करता होगा किसी शेयर किस टाइम पे, तो उसी लेवल पे चलता है अब इस पे। तो अब चलिए देखते हैं इसका मंथली चार्ट पे कैसा है। देखिए मंथली चार्ट पे ये हडल बना हुआ है एक पच्चीस रुपये पे, जैसे पच्चीस का लेवल पार करेगा तो ये इकतालीस के लेवल पे ब्रेक करेगा सीधा। पच्चीस का लेवल जैसे पार करेगा इसने अब इकतालीस के लेवल पे जाएगा सीधा। तो अब इसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अब इसमें पहला टारगेट आएगा हमारा पच्चीस का, पच्चीस का जैसे आउटकम पूरा होगा तो इसमें इकतालीस पे एक हडल बना हुआ है, जैसे हडल पूरा करेगा तो ये लॉन्ग टर्म इसने अभी तक हाई एक सौ बत्तीस तक पे ट्रेड करता था, शायद इसमें वो पुराने दिन वापस आ जाएं। बट मुझे लगता है पच्चीस रुपये तीस रुपये से पहले आपको प्रॉफिट बुक नहीं करना है। इसके अंदर आपके पास होल्ड रखिए और बने रहिए, तेज़ी होगी, तेज़ी में बने रहने का आपको इंडिकेशन है, क्योंकि यही शेयर आपको MultibaggarShare बनाएंगे आपको। अब आपको तीस रुपये से पहले इसमें प्रॉफिट बुकिंग नहीं करना है, बने रहेंगे और अपने आप कैपिटल को ग्रोथ करेंगे। रिजल्ट बहुत अल्टीमेट है, बहुत अब मौका मिलता तो बाय करिए, जितना भी मौका मिलता है तीस रुपये से पहले इसमें प्रॉफिट बुकिंग नहीं करेंगे आप लोग, ठीक है ना। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.